तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि UPSI की जो Revised Answer Key आई है, किस शिफ्ट के अंदर आपका कितना स्कोर जो है, कितने सवाल जो हैं चेंज हुए हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो इस वीडियो के अंदर इन्होंने क्या किया है, हम बात करने वाले हैं। ये इन्होंने 105 जो इनके सवाल थे, 105 सवाल पर इन्होंने जो है कैंडिडेट्स ने आपत्ति की थी। और भी सवाल होंगे, लेकिन 105 पर जो है आपत्ति उचित पाई गई है। उन इन 105 में से 46 सवाल जो हैं उनको इन्होंने निरस्त कर दिया गया है, यानी कि ये अब काउंट नहीं होंगे। अगर मान लीजिए किसी की शिफ्ट में दो सवाल अगर नेगलेक्ट हो चुके हैं, निरस्त हो चुके हैं, तो उसका पेपर यानी कि अब एक सौ अट्ठावन का हो गया है। वहीं बात करते हैं आगे, उनसठ सवाल, उनसठ सवाल ऐसे हैं जिनके आंसर में इन्होंने परिवर्तन किया है। और ये जो इन्होंने आंसर की दी है, इसको समझना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि अगर आपके पास अपनी पुरानी जो आंसर की है अगर वो है तो आप इजीली मैच कर सकते हैं, इजीली मैच कर सकते हैं। एक एक सवाल को देखकर दो फ़ोन आप ले सकते हैं, एक के अंदर आप आंसर की अपनी खोल सकते हैं प्रीवियस जो आई थी, और एक के अंदर ये जो पीडीएफ है इसको खोल सकते हैं और देख सकते हैं कि आपका सवाल कौन सा चेंज हुआ है और कौन से का आंसर चेंज हुआ है। वहीं एक चीज़ मैं इसके अंदर क्लियर कर दूं, जैसे कि मान लीजिए ये वाला सवाल आपकी शिफ्ट में आया था और आपने इसका सवाल बी किया था, और दो कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने इसका जो जवाब था वो ए और सी लगाया था, तो अब तीनों को ही जो है इसका ढाई मार्क्स जो है दिया जाएगा। उसी प्रकार से नीचे आप देख सकते हैं कि पहले इसका आंसर सी था, लेकिन अब बी और सी दोनों हैं। अब इसका आंसर पहले बी था, अब इसका आंसर बी और सी दोनों हैं। इसी प्रकार से उनसठ सवाल जो है चेंज किए गए हैं। लेकिन जैसे कि आप ये सवाल देख सकते हैं, छठा सवाल अवधारणा का ये सवाल है रीजनिंग का, इसके अंदर अगर आपने डी ऑप्शन लगाया था तो अब वो आपका ऑप्शन गलत हो चुका है, क्योंकि इन्होंने जो आंसर दिया है फाइनल Revised Answer Key में, तो आंसर इसका सी है। तो ऐसे भी सवाल हैं। तो पिछली बार की तरह अगर हम एवरेज लेके चलते हैं तो आप ये मान के चलिए कि सब शिफ्ट के अंदर से एक सवाल आपका नेगलेक्ट हुआ होगा, एक सवाल, यानी कि सब अपना मान सकते हैं कि एक सौ उनसठ सवाल में से उनका एग्ज़ाम हुआ है। अधिकांश टोटल शिफ्ट तो थी वो चौवन शिफ्ट थी, और चौवन के चौवन में से सभी में ऐसा नहीं हो सकता, तो आप ये मान लीजिए कि लगभग लगभग बीस से तीस शिफ्ट्स के अंदर एक सवाल आपका नेगलेक्ट हो सकता है। ये एक अजम्पशन है क्योंकि चौवन की चौवन शिफ्ट की ना मेरे पास आंसर की है और ना ही चौवन शिफ्ट को एनालाइज करके ये बताया जा सकता है अभी इतनी जल्दी कि कौन सी शिफ्ट के अंदर दो सवाल सही हैं, कौन सी में एक सवाल कटा है और कौन सी में तीन सवाल सही हैं। तो ये कह पाना बहुत मुश्किल है। अगर आपके पास अपनी प्रीवियस ईयर प्रीवियस आंसर की रखी है तो आप मैच कर सकते हैं। थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा क्योंकि इन्होंने कुछ सवाल इंग्लिश में डाल दिए हैं, कुछ हिंदी में डाल दिए हैं, कुछ रीजनिंग में है तो उसके डायरेक्ट नीचे उन्होंने मैथ डाल दिया है। ये ऐसा भी कर सकते थे कि शिफ्ट वाइज रीजनिंग का पहले बता देते, फिर ये बता देते मैथ का कि इस शिफ्ट को इसमें इतने सवाल ठीक है। ऐसे करके भी ये आंसर की दे सकते थे जो औरों के लिए इजी हो जाता। और सभी कैंडिडेट जो हैं अपने जो उनके सवाल थे उनको पहचान भी सकते थे कि हाँ ये मेरी शिफ्ट में आया था, ये मेरी शिफ्ट में नहीं आया था। लेकिन अब इन उनसठ सवाल के अंदर और इन प्लस छियालीस सवाल के अंदर ये पहचान पाना बहुत मुश्किल है जब तक आपकी आंसर की नहीं है आपके पास कि कौन सा सवाल मैंने मेरे में था और कौन सा नहीं था। क्योंकि बहुत से कैंडिडेटों के मेरे पास एस एम एस आ रहे हैं, उनके पास उनकी आंसर की भी नहीं है और आंसर की डाउनलोड करके कोई रखता भी नहीं है, बस देखते हैं और फिर उसको डिलीट कर देते हैं। तो इन्होंने आंसर की अपनी इस तरीके से दी है। अगर आपकी प्रीवियस आंसर की आपके पास रखी है तो उससे आपको मैच कर कर ही पता करना पड़ेगा। लेकिन अब आपके पास अगर आंसर की नहीं है तो आप रिज़ल्ट का इंतज़ार कीजिए। रिज़ल्ट हो सकता है आपका कल आपका रिज़ल्ट जो है वो आ सकता है, क्योंकि एएसआई के अंदर भी ऐसा ही हुआ था। तीस तारीख को आपका, तीस तारीख को आपका रिज़ल्ट आंसर की आई थी और एक अप्रैल को एक दिन बाद ही आपका जो है रिज़ल्ट उन्होंने जारी कर दिया गया था। तो UPSI के लिए भी ऐसा ही हो सकता है। इस वीडियो में बस इतना ही। मैंने आपका डाउट क्लियर कर दिया है कि अभी किसी भी, किसी को भी नहीं पता है कि किसनी, किस शिफ्ट में कितने सवाल नेगलेक्ट हुए हैं और कितने उसको सवाल मिले हैं, बोनस कितने मिले हैं, ये अभी किसी को नहीं पता। तो इसलिए आप ज़्यादा परेशान ना हो, कल आपका रिज़ल्ट आ जाएगा, आप इजीली देख सकते हैं कि आपके कितने मार्क्स थे और कितने मार्क्स आपके इंक्रीज़ हुए हैं, नॉर्मलाइजेशन कितना मिला है और आपकी शिफ्ट में क्या घटा है क्या बढ़ा है। कल आपका रिज़ल्ट आ जाएगा तो आप देख सकते हैं ईजिली। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।